हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे यूट्यूब चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों, आज हम बात करेंगे वी बेल्ट के क्रैक्स होने के आठ मुख्य कारण। ये बहुत इंपॉर्टेंट है और आपको बहुत अच्छे से समझाऊंगा मैं, आपको बड़ा मज़ा आएगा क्योंकि ये एकदम लाइव प्रैक्टिकल चीज़ मैं बताऊंगा आपको, जो आपको हमेशा देखने को मिलेगा। तो दोस्तों शुरू करते हैं। उससे पहले मैं आपको बताना चाहूँगा, यदि आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल कर दीजिए, क्योंकि मैं इस प्रकार से ढेरों वीडियो आपके लिए लाते रहता हूं। और चैनल में जाकर आप लगभग 200 वीडियो देख सकते हैं इस प्रकार से, बहुत मज़ेदार वीडियो दोस्तों। तो हेलो दोस्तों, नमस्कार। हमारे YouTube चैनल समृद्धि टेक्निकल में आपका हार्दिक स्वागत है। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे वी बेल्ट के क्रैक्स होने के आठ संभावित कारण, और ये बहुत मज़ेदार है। आपके लाइफ में हमेशा प्रैक्टिकल लाइफ में ये सब कारण देखने को मिलता है। तो दोस्तों मैं आपको ये सारे चीज़ एक एक करके बताऊंगा, और आप यदि हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम है तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा और बेल आइकन के बटन को दबाकर ऑल कर दीजिएगा ताकि मेरे सारे वीडियो आप तक पहुँचे। और दोस्तों यदि आप हमारे चैनल में फर्स्ट टाइम हैं तो मैं आपको बताना चाहूँगा कि मैं इस प्रकार से ढेरों वीडियो लाता हूँ। चैनल में लगभग 180 से 200 वीडियो है, आप उसे ज़रूर देखें। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्तों। देखिए सबसे पहले जो है वी बेल्ट, आप जानते होंगे, वी बेल्ट देखे होंगे, इस प्रकार से वी बेल्ट होता है। और इस बेल्ट के जो बीच बीच में आप देखेंगे ऐसा क्रैक्स क्रैक्स हो जाता है, ऐसा क्यों होता है वो सब कारण हम देखते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। एक नंबर, इम्प्रॉपर टेंशन। तो दोस्तों क्या होता है, ध्यान से सुनिए, मज़ा आएगा। जब दो बी पुल्ली के बीच में, दो बी पुल्ली के बीच में बेल्ट को चलाया जाता है तो बेल्ट जो है वो एकदम सही टाइटनेस में होना चाहिए। यदि बेल्ट ढीला होगा तो इसमें क्या होगा, स्लिप होने लगता है, इसके अंदर स्लिप होने लगता है। जब स्लिप होता है तो उसमें फ्रिक्शन बढ़ता है, फ्रिक्शन बढ़ने से उसमें हीट के कारण, गर्मी के कारण उसमें बेल्ट में इस प्रकार से दरारें आ जाती है। ठीक है, तो आपको ज़्यादा ढीला नहीं रखना है बेल्ट, क्योंकि जैसे ही लोड पड़ता है तो उसमें हीट होता है फ्रिक्शन के कारण, और फिर इसमें इस प्रकार से दरारें आ जाती है, क्योंकि वहाँ मटेरियल जो है हीट के कारण उसमें अपना स्ट्रेंथ को खो देता है। इसी प्रकार से यदि बेल्ट को ज़्यादा टाइट करेंगे तो उसके मटेरियल में जो प्रॉपर्टी होता है, उसके जो स्ट्रक्चर होता है उसमें फ़र्क पड़ता है, अर्थात वो अपना जो क्वालिटी है, जो उसके स्ट्रेंथ होता है, जो स्ट्रेन होता है वो खो देता है। तो दोनों ही कंडीशन में बेल्ट में क्रैक्स आ जाता है, तो ये ध्यान रखिएगा। लेकिन टाइट करने से ज़्यादा नुकसान होता है लूज़ रखने पर, इसलिए बेल्ट को कभी भी ज़्यादा लूज़ नहीं रखना है।
दूसरा देखिए ड्यू टू हीट। तो दोस्तों यहाँ पर हीट मैं दो तरीके से बताऊंगा आपको क्या हीट होता है। पहला जो है उसी से मिलता जुलता ये हीट, हीट होगा। यदि दो पुल्ली के बीच में बेल्ट लूज़ है तो फ्रिक्शन बढ़ता है, जिसके कारण हीट हो जाती है और हीट होने से इसमें इस प्रकार की समस्या आती है, मटेरियल ख़राब होने लगता है और उसमें क्रैक्स आ जाता है। ये तो मैंने आपको बता दिया, लेकिन आपको यहाँ ध्यान रखना होगा कुछ जो हीट है ये सिस्टम का हीट है, दैट मीन्स इस दोनों पुल्ली के कारण हो रहा है क्योंकि दोनों के बीच में बेल्ट लूज़ है। लेकिन कुछ हीट जो होता है वो हीट एरिया के कारण होता है। फॉर एग्जांपल यदि कोई ओवन के ऊपर आपके मोटर लगे, जो ओवन होता है ना, कोई भी मोटर हो या कोई भी ट्रांसफार्मर के जो बी बी पी आई प्लांट होता है जिसके अंदर वैक्यूम को खींचते हैं, उसके मोटर के फ्रेम को उसके अंदर रखा जाता है हीट करने के लिए। दैट मीन्स हीट मतलब गर्मी आ, करके उसके अंदर के कुछ ना कुछ प्रॉपर्टीज़ को चेंज करते हैं, बहुत सारे रीज़न रहता है। तो वो वो एरिया भी हीट हो जाता है। तो हीट होने से क्या होता है, उसके पुली भी हीट हो जाता है, इसके ऊपर मोटर के साथ जो पुली लगे, और उसके ड्राइवर और ड्रिवन दोनों हीट होने के कारण यहाँ पर पुली गर्म है तो गरम गरम पुली के ऊपर जब बेल्ट चलती है तो वो भी हीट हो जाता है, तो उससे भी क्रैक्स हो जाता है। ठीक है दोस्तों, तो ये दो कारण तो ये हो गया। तीसरा देखिए इम्प्रॉपर इंस्टॉलेशन। ये क्या होता है दोस्तों, जब पुली को पुली के ऊपर बेल्ट को चढ़ाया जाता है तो आपको सही तरीके के साथ चढ़ाना चाहिए। कैसे? दोनों पुली को थोड़ा सा नज़दीक लाइए, लूज़ करिए, मतलब बेल्ट जो है वो आसानी से चढ़ा दीजिए, उसके बाद मोटर को शिफ्टिंग करिए और टाइट करिए। लेकिन लोग क्या करते हैं, लोग क्या करते हैं, ना तो ड्रिवन यूनिट को हटाता है ना मोटर को शिफ्टिंग करता है। मैक्सिमम लोग जो है पेचकस लगाकर बेल्ट को चढ़ा देते हैं। तो दोस्तों जब पेचकस को लगाकर चढ़ाया जाता है तो बहुत ज़्यादा फोर्स लगाना पड़ता है, जिसमें एक तनाव उत्पन्न होता है, जिसके कारण उसके मटेरियल का स्ट्रेंथ जो है वो खो देता है। तो इससे भी इस प्रकार से बेल्ट में दरारें आ जाती है। तो आप समझ गए होंगे दोस्तों। नेक्स्ट होता है दोस्तों पुली में मिस अलाइनमेंट। तो दोस्तों <clears throat> अक्सर क्या होता है, जो ड्राइवर यूनिट होता है और ड्रिवन यूनिट होता है वो यदि सेम एक्सिस में नहीं होता है, दोनों बराबर नहीं होता, इस प्रकार से मिस अलाइनमेंट हो जाता है। कई बार क्या होता है, टेढ़े चलने लगते हैं। जब आप देखोगे दूर से खड़े होकर तो आपको देखेगा कि ये जो है वो एक एक्सिस में नहीं है। तो ऐसे कंडीशन में आपको मैक्सिमम टाइम में इस प्रकार की समस्या आएगी, क्योंकि उसमें एक एक्सिस में ना होने के कारण हीट भी होता है और एक अलग ही तनाव जो रहता है उसमें बना हुआ रहता है, तो जिससे जिससे बहुत ज़्यादा मात्रा में गर्मी भी होती है और इसमें तरह तरह के प्रॉब्लम आते हैं। उसमें से एक जो है वो क्रैक्स है। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आता है पाँच नंबर पुअर क्वालिटी मटेरियल। तो ये तो सिंपल सी बात है कि आप जितने पैसे लगाओगे आपको उस प्रकार से उसके हिसाब से क्वालिटी भी मिलेगी और अच्छी क्वालिटी की मटेरियल भी मिलेगी। यदि आप सस्ते क्वालिटी का माल लेते हो या मटेरियल बेल्ट खरीदते हो तो दोस्तों निश्चित तौर पे उसकी लाइफ अच्छी नहीं होगी। इसलिए कोशिश करिए कि आपके बजट के हिसाब से अच्छे से अच्छे क्वालिटी के मटेरियल ख़रीदें और दो चार कंपनी के मटेरियल को सर्च करके उसके बाद आप उसके स्पेसिफिकेशन को देखिए, उसके हिसाब से मटेरियल की परचेसिंग करिए। <clears throat> उसके बाद एजिंग एंड वियर दोस्तों, तो देखिए कुछ भी चीज़ ले लो आप, हर चीज़ का एक लाइफ होती है, आप उसको यूज करोगे या नहीं भी करोगे। यूज करने से कुछ चीज़ें जल्दी ख़राब होती है और कुछ चीज़ जो है यूज ना भी करो तो उसका लाइफ ख़त्म हो जाती है। तो ये एक रबड़ टाइप्स के मटेरियल होते हैं जिसके अंदर कई बार अलग अलग फैब्रिक्स नायलॉन मिला के बनाया जाता है। तो रबड़ की एक लाइफ होती है, जैसे कार के टायर मान लीजिए आपने कार में टायर लगा के और धूप में खड़ी कर दिया या कहीं खड़े कर दिया, तो दोस्तों उसके निश्चित तौर पे एक लाइफ होती है ना, कुछ दिन बाद तो निश्चित तौर पे वो धीरे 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 दस साल में वो ख़राब होना ही है। तो इसीलिए बेल्ट जब उसके ड्राइवर ड्राइवर यूनिट के साथ चलेगी, पुली के ऊपर चलेगी, तो कुछ 2000 घंटे की, कुछ 20,000 घंटे अलग अलग मटेरियल के हिसाब से उसकी लाइफ होती है। उसके बाद तो वो निश्चित तौर पे ख़राब होना है। तो ये भी एक रीज़न है कि उसके क्रैक्स आ जाता है, ठीक है। उसके बाद देखिए डिफेक्ट्स इन पुली। तो दोस्तों कई बार क्या होता है, जो ड्रिवन और ड्रिवन पुली लगातार चलने के कारण या हीट एरिया के कारण या मटेरियल में अच्छी क्वालिटी के मटेरियल ना होने के कारण, कास्टिंग के समय उसमें तरह तरह के ब्लो होल्स वगैरह आ जाने के कारण एयर बबल्स आ जाते हैं ना, तो उसके मटेरियल में तो वहाँ पर क्या होता है, खुद खुदरापन आ जाता है। या कई बार मान लीजिए एक पुली के ऊपर पाँच बेल्ट है, तो जब खोलते हैं ना कलाकार लोग तो उसमें हथौड़ा चला देते हैं, तो उससे क्या होता है बेल्ट वगैरह, बेल्ट के जो लाइन रहता है एक के साथ दूसरे साइड में जो रहती है उसके बीच के वाल रहती है ना, वो टूट जाते हैं। तो इससे भी क्या होता है वो फंस फंस के चलती है, उसके साथ रगड़ होता है, हर हर बार जब फ्रिक्शन होती है तो वो उसके जो टूटा हुआ हिस्सा रहता है उसके साथ रगड़ जाती है, घिस जाती है। घिसने के कारण कई बार क्या होता है ये जो आ, बेल्ट रहता है ये ख़राब हो जाता है। तो ये भी एक बड़ा रीज़न है दोस्तों, इसलिए आप कोशिश करिए कि हमेशा पुली को पुलर से ही निकालिए। पुलर से निकालेंगे तो पुली टूटेगी नहीं, नहीं तो लोग क्या करते हैं दोनों साइड साइड से बेज लगा देते हैं, हथौड़ा मारते दनादन और ख़राब, ठीक है दोस्तों। और ये एक बहुत बड़ा कारण है रॉन्ग साइज बेल्ट सिलेक्शन। तो दोस्तों ये जो बी बेल्ट होता है ना, इसके ये चौड़ाई और इसकी मोटाई और ये 40 डिग्री में 40 डिग्री में ये बना होता है। तो ये सभी में तो 40 डिग्री होता है, लेकिन इसके ना ए बी सी डी और ई इस प्रकार से अलग अलग साइज़ के चौड़ाई और मोटाई के हिसाब से अलग अलग साइज़ के पांच प्रकार के बेल्ट आता है, ठीक है। तो ये बेल्ट के जो ग्रुप है ना, पुली के ऊपर जो ग्रुप बना हुआ है उसके हिसाब से आपके ये ए बी सी डी और ई का सिलेक्शन होना चाहिए। इसके ऊपर भी वीडियो बना के रखा है मैं कि वी बेल्ट के कितने प्रकार होते हैं, आप चाहें तो उसे भी देख सकते हैं। तो जब आप सही ग्रुप में सही साइज के बेल्ट यूज नहीं करोगे तो उससे क्या होगा, बेल्ट पूरे जड़ तक, बोले तो पुली के पूरे ग्रुप तक नीचे तक नहीं बैठेगी, और नहीं बैठेंगे तो थोड़ा मान लीजिए आधा बैठ रहा है तो उसमें क्या होता है, वो कट जाता है, है ना। कटने से भी क्रैक्स हो जाता है, टूट जाता है, तरह तरह की समस्याएं आती है। तो आशा करता हूँ दोस्तों ये बहुत मज़ेदार था, आपको समझ में आया होगा। और इस प्रकार से ढेरों वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए, देखते रहिए Samriddhi technical. Thank you, thank you for watching.